हेलो फ्रेंड्स, हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं MP GK का पार्ट जो कि रहेगा mp tourism. इससे प्रीवियस वाले वीडियोस में भी हमने टूरिज्म का पार्ट कवर किया है, उसमें बहुत सारे प्लेसेस डिस्कस किए हैं जिसे हिस्टोरिकल और religious tourist point of view से एमपी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। आज हम कवर करने जा रहे हैं कुछ और रिलीजियस टूरिस्ट स्पॉट्स। तो इसमें सबसे पहले आ जाता है अपना chitrakoot. तो chitrakoot को क्या बोला जाता है? The place of many wonders, क्योंकि यहाँ पर ऐसी ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं जो इसको नाम देती हैं क्या, the place of many wonders. सबसे पहले क्या पता होना चाहिए कि कौन सी रिवर के किनारे, तो मंदाकिनी रिवर यहाँ फ्लो करती है और ये रीजन लाई करता है मिडिल ऑफ विंध्या रेंज, क्योंकि ये विंध्या रेंज में आता है और विंध्या रेंज के भी मिडिल पार्ट में ये chitrakoot लाई करता है और यहाँ पास रहती है मंदाकिनी रिवर। इसे होली सिटी डिक्लेयर किया गया था। कब डिक्लेयर किया गया था? तो फेब टेन को 2009 में इसे होली सिटी डिक्लेयर किया गया था। यहाँ पास और कौन कौन से रिलीजियस स्पॉट हैं? तो हैं कामदगिरी, हनुमान धारा, जानकी कुंड, गुप्त गोदावरी, रामघाट, लक्ष्मण पहाड़ी। ये हैं यहाँ के और रिलीजियस स्पॉट जो विजिट करने चाहिए। chitrakoot अपनी सीनिक ब्यूटी के लिए बहुत ही जाना जाता है। यहाँ पास बहुत अच्छी सीनिक ब्यूटी है जो लोग देखने जाते हैं और यहाँ पास जाना पसंद करते हैं। इसके बाद अभी रिसेंट में क्या करंट में चल रहा है कि रानीपुर टाइगर रिजर्व बनने का डिक्लेयर किया गया है। यूपी सरकार ने इसे मंजूरी दे दी है। यूपी सरकार क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि chitrakoot आधा एमपी आधा यूपी में लाई करता है, तो ये दोनों स्टेट्स में आता है chitrakoot, इसलिए रानीपुर टाइगर रिजर्व जो बन रहा है ये chitrakoot में भी आएगा। ये बुंदेलखंड का पहला टाइगर रिजर्व कहलाएगा। इसे यूपी सरकार ने आज्ञा दे दी है बनाने के लिए। इसके बाद एक बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे बन रहा है जो इटावा से चालू होगा और ये chitrakoot से होके भी गुजरेगा। तो ये कौन सा एक्सप्रेस वे है? बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे। और कब इसको बनने का मंजूरी दी गई? 16 जुलाई 296 किलोमीटर का रहेगा। ठीक है, बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे ये chitrakoot से भी होकर गुजरेगा। और यहाँ क्या पाया जाता है? तो यहाँ पाया जाता है अनसुईया का आश्रम। ठीक है, तो ये chitrakoot के हिसाब से जो इम्पोर्टेंट हमें पता होना चाहिए। फिर आ जाता है maihar. maihar को भी होली सिटी डिक्लेयर किया गया था 2009 में। इसे म्यूज़िक सिटी भी कहा जाता है। इसके पीछे भी रीज़न है, ये अपने सिंगर थे जो जाने जाते थे, बहुत ही फेमस हैं अलाउद्दीन खान, उनके नाम पे इसे म्यूज़िक सिटी कहा गया maihar को। ये सतना डिस्ट्रिक्ट में लाई करती है maihar. सतना सतना शहर से 40 किलोमीटर दूर है। और यहाँ पर सबसे फेमस है माँ शारदा का टेम्पल, जो कि विक्रम एरा का है। 559 में इसे बनाया गया था माँ शारदा टेम्पल। और यहाँ पर कौन कौन से टूरिस्ट पॉइंट है? तो है नरसिंह पीठ, गोलमठ और आल्हा उदल की तालाब। आल्हा उदल तालाब, नरसिंह पीठ और गोलमठ, ये और टूरिस्ट स्पॉट्स हैं। और दूसरी चीज़ जिसलिए ये फेमस है, संगीत नगरी इसे कहा जाता है, वो है उस्ताद अलाउद्दीन खान, जिन्होंने maihar बैंड की स्थापना की थी। और ये maihar के जो महाराजा थे उनके कोर्ट पोएट थे। कौन? अलाउद्दीन खान। और इन्होंने maihar घराना को भी ढूंढा था, मतलब he was the founder of Maihar gharana. और अलाउद्दीन खान संगीत समारोह होता है हमेशा 3 दिन का होता है, जो कि मार्च में होता है। ठीक है, तो क्या क्या फैक्ट याद रखना है maihar से? ये होली सिटी है, इसे म्यूजिक सिटी भी कहा जाता है। यहाँ पास माँ शारदा का मंदिर है जो कि विक्रम का है।
और यहाँ पर उस्ताद अलाउद्दीन खान ने म्यूज़िक बैंड बनाया था जिसे maihar बैंड बोला जाता है। और यहाँ पर अलाउद्दीन खान संगीत समारोह होता है तीन दिन का मार्च में, ठीक है। और ये नरसिंह पीठ, गोलमत और आला उदल का तालाब भी यहाँ पर है, ठीक है। इतना हमें maihar के हिसाब से पता होना चाहिए। फिर आगे देख लेते हैं उन। उन ये खरगोन डिस्ट्रिक्ट में आती है, एक सिटी है उन। यहाँ पास बारह ओल्ड फैशन शिव टेम्पल्स, बारह शिव टेम्पल्स पाए जाते हैं और जैन टेम्पल्स पाए जाते हैं। तो इनको बनवाया किसने था? इनको बनवाया था परमार किंग ने, ये हमें पता होना चाहिए। इनको बनवाया किसने था? परमार किंग ने। और ये खजुराहो के समकालीन बने मंदिर हैं। तो अपन को दो फैक्ट याद रखना है कि यहाँ पास क्या पाए जाते हैं, शिव टेम्पल्स पाए जाते हैं, बारह शिव टेम्पल्स लगभग, जिन्हें बनवाया था परमार किंग ने और ये खजुराहो के कॉन्टेम्परी है, ठीक है। और ये उन आता कहाँ है? तो ये खरगोन डिस्ट्रिक्ट में आता है, ओके, इतना पता होना चाहिए। अब इसके बाद देख लेते हैं अपन बावन गजा। बावन गजा ये एक जैन पिलग्रिमेज है, जैन तीर्थ स्थल है, Badwani डिस्ट्रिक्ट में आता है। यहाँ पास 72 फीट ऊंची आदिनाथ की मूर्ति है और यहाँ पास बहुत बड़ी मूर्ति है किसकी? ऋषभ देव, जो कि जैन धर्म के पहले तीर्थंकार थे, तो इनकी भी यहाँ पास मूर्ति है। और इनका महामस्तक अभिषेक होता है, जैसे कि कर्नाटक में होता है सेवन बेल गोला, कर्नाटक में जो है, जो जैन की वहाँ पास मूर्ति है, उनका जैसा मस्तक अभिषेक होता है वो यहाँ पास भी किया जाता है। हर बारह साल में यहाँ पास मस्तक अभिषेक होता है किसका? जैन मूर्ति, जो जैन ऋषभ देव आदिनाथ की जो मूर्ति है उनका। तो अपन को इसमें से क्या याद रखना, बावन गजा जैन तीर्थ स्थल है, ये Badwani डिस्ट्रिक्ट में है और यहाँ पास आदिनाथ और ऋषभ देव की मूर्ति है और यहाँ पास भी महामस्तक अभिषेक होता है हर बारह साल में, जैसे कि श्रवण बेलगोला में किया जाता है, ठीक है। तो ये सारे डिस्ट्रिक्ट थे जो हमें पता होना चाहिए। उसके बाद ये देख लीजिए कौन-कौन से प्रोमिनेंट जैन पिलग्रिमेज जो Madhya Pradesh में पाए जाते हैं। तो पहला आ जाता है मुक्तागिरी, जो कि बैतूल में है। फिर आ जाता है सोनागिरी दतिया में, गोमतगिरी इंदौर में, पुष्पगिरी सोनकच्छ देवास में और कुंडलपुर दमोह में। क्या क्या है? मुक्तागिरी बैतूल में, सोनागिरी दतिया में, गोमतगिरी इंदौर में, पुष्पगिरी सोनकच्छ देवास में, कुंडलपुर दमोह में। इसे दो तीन बार रिपीट करोगे तो ये अपने आप याद हो जाएगा। तो ये सारे रिलीजियस टूरिस्ट स्पॉट्स थे जो एमपी के जीके के हिसाब से हमें पता होना चाहिए। अब नेक्स्ट वीडियो में हम नेचुरल टूरिस्ट स्पॉट्स जो हैं वो कवर करेंगे। Hope you like the video.